नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। शराबबंदी को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar समीक्षा बैठक करने वाले हैं। इसको राजद किस तरह से देख रही है, हमारे साथ बात करने के लिए हैं राजद के मुख्य प्रवक्ता Bhai Virendra, और इनसे मेरा सवाल है कि CM Nitish Kumar के समीक्षा बैठक को आप किस रूप में देख रहे हैं?
देखिए, समीक्षा किस बात की करेंगे? इनके राज्य में खुलेआम शराब की बिक्री हो रही है और आरसीपी टैक्स लेकर और थाना के थाना प्रभारियों की पोस्टिंग की जा रही है। तो जिस राज्य में सरकार के देखरेख पे ही फल फूल रहा है शराब का धंधा, और जिस एनडीए के रसूखदार नेता शराब माफियाओं से मिले हुए हैं, तो ये समीक्षा बैठक आई वास के अलावा कुछ नहीं है। लोगों के आंखों में धूल झोंकने के अलावा कुछ नहीं है। ये हमेशा समीक्षा बैठक करते हैं,
हम्म।
ये समीक्षा बैठक हमेशा करते हैं, लेकिन उसका फलाफल क्या निकलता है? कुछ नहीं निकलता है। इसलिए जनता चाहती है कि आप अगर शराबबंदी किए हैं, और हम लोग उस समय महागठबंधन के अंग थे, हमारी सरकार थी, हमने उनको समर्थन देकर मुख्यमंत्री बनाया था, तो सोलह में ये लागू हुआ था, लेकिन ये कागज़ पर केवल लागू है और इनके नेता जो एनडीए के रसूखदार नेता हैं उनके देखरेख में और मुख्यमंत्री सरकार के देखरेख में जितने व्यवसाय करने वाले हैं, धंधा करने वाले हैं, शराब का माफिया इन लोग के लोग हैं और इन लोगों के देखरेख में ये शराब हो रहा है। आप देख रही हैं आ, कि ये शराब से, जहरीली शराब से कितने लोगों की मौत हो गई।
कल आप, आप भी वहाँ जांच टीम में आप, आप भी शामिल थे, क्या कुछ आपको
पर नहीं नहीं, हम तो जांच कमेटी में गए थे मुजफ्फरपुर में, जहां सरैया में छः आदमी की मौत हुई है जहरीली शराब से, कांटी में छः व्यक्तियों की मौत हुई है। हम दोनों प्रखंडों में और हर व्यक्ति के घर पर जाकर और हमारे नेता तेजस्वी प्रसाद यादव, आदरणीय लालू प्रसाद यादव का जो संदेश था उसको पहुंचाने का काम किया और लोगों को जागृत करने का काम किया कि ये सरकार बेरोजगारों को रोजगार दे नहीं सकती है, लेकिन शराब माफियाओं को धड़ल्ले से मदद कर रही है ताकि आप लोगों को शराब पिलाकर और जहरीली शराब पिलाकर मौत की घाट उतारा जाए। और हमारे नेता के तरफ से जो सहयोग राशि था उसको भी हम लोगों ने जाकर देने का काम किया। हमको यही लगा कि सरकार के देख रेख में ये शराब का धंधा चल रहा है और सरकार केवल नाटक रच रही है।
कानून व्यवस्था को आप किस रूप में देख रहे हैं? बीते दिन जिस, जिस तरह से देख रहे थे कि Bihar के, अम, Bihar सरकार में मंत्री हैं लेसी सिंह, उन पर आरोप लगाया गया, केस भी दर्ज किए गए हैं।
अरे देखिए, रिंटू सिंह जो जिला परिषद सदस्य के पति हैं, जिनकी दिन दहाड़े हत्या की गई है, तो इसमें मंत्री के भतीजे और मंत्री का नाम आ रहा है, सरकार उसके बचाव में खड़ी है और ये सरकार रोज कहती है कि मेरे सरकार में कोई अपराधी बच नहीं सकता है और इनके, सर, इनकी सरकार में अपराधियों का संरक्षण करती है ये सरकार और अपराधी के अलावा ये सरकार कुछ नहीं, अपराधियों को संरक्षण देने के अलावा कुछ नहीं करती है। और रिंटू सिंह का जो हत्या हुआ है उस मामले में हमारे नेता तेजस्वी प्रसाद यादव ने जो बयान दिया है और जो मांग किया है, सरकार उस पर कार्रवाई करे और मंत्री पद से उन लोग को इस्तीफा दे देना चाहिए, हटा देना चाहिए।
तेजस्वी तेजस्वी यादव ने एक और भी बात कही कहे हैं, उन्होंने कहा है कि अगर जांच अगर सही तरीके से हो तो Nitish Kumar के कैबिनेट में जो मंत्री हैं, अधिकांश मंत्री जेल में होंगे। कितनी सच्चाई है इस बात में?
निश्चित नहीं, ये सच्चाई है। Bihar में लूट मचा हुआ है और जो भी लूट हो रहा है, हत्या हो रहा है और शराब का जो ये धंधा चल रहा है और गलत काम जो हो रहे हैं, ये सब सरकार में बैठे मंत्री के और मुख्यमंत्री के देखरेख में हो रहा है। इसलिए सही माने में इन लोग पर जांच बैठे तो मंत्रिमंडल के सभी सदस्य, मुख्यमंत्री सहित सारे लोग चले जाएंगे। क्योंकि ये सरकार जनता के हित में काम करने वाली नहीं है। ये सरकार से हर आदमी दुखित है और हर आदमी परेशान है, हर व्यक्ति अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहा है।
Bhai Virendra जी, मेरा एक सवाल है कि सत्ता पक्ष के लोगों का कहना है कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जिस तरह से सवाल उठाते हैं, सही बात है कि उठाते हैं, विपक्ष में हैं, लेकिन जब भी अगर Bihar में कुछ आपदा वैसे समय आता है तो वो गायब रहते हैं और सिर्फ मीडिया में छाए रहने के लिए ही जो है वो कुछ न कुछ अपना करते रहते हैं।
नहीं, सबसे बड़ी चीज़ है कि तेजस्वी प्रसाद यादव के पिताजी हैं आदरणीय लालू प्रसाद यादव, इन दिनों बीमार चल रहे हैं और किडनी ट्रांसप्लांट कराने का प्लानिंग बन रहा है, जो देश में हो या विदेश में हो, सिंगापुर में हो, लोगों ने राय दिया है।
जी
और जिनके पिताजी बीमार हों तो दिल्ली आना जाना तो रोज लगा रहेगा, लेकिन राजनीति में 75 विधायक हम लोग हैं RJD के, 75 विधायक हैं और हर व्यक्ति तेजस्वी यादव है, हर विधायक तेजस्वी यादव अपने आप को समझता है, हर व्यक्ति लालू यादव के विचारों को पूरे Bihar में और देश में प्रचार करने का काम करता है। इसलिए ये, ये सत्ता पक्ष का जो आरोप है ये गलत आरोप है और इनके पास कोई विजन नहीं है, जनता के हित में सोचने का कोई विजन नहीं है, इसलिए ये सब छोटी मोटी आरोप लगाते रहते हैं।
बिल्कुल, तो आप सुन रहे थे कि क्या कुछ कह रहे थे राजद के मुख्य प्रवक्ता Bhai Virendra, उन्होंने साफ तौर से कह दिया है कि भले ही तेजस्वी यादव बाहर में हो, लेकिन एक तेजस्वी यादव सिर्फ सिंगल नहीं है, बल्कि पचहत्तर जो विधायक हैं वो सभी के सभी तेजस्वी यादव ही हैं। और तमाम जो सरकार के जो जिस जिस तरह से सरकार जो दावे कर रही है कि Bihar में विकास हो रहा है, कानून व्यवस्था दुरुस्त है, तो हम उस सब का नकाब जो है उतारने का काम करेंगे। इस पर बस इतना ही। देखते रहिए News4Nation। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए और साथ ही साथ News4Nation के Facebook पेज को भी जरूर फॉलो करते रहिए। धन्यवाद।